नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Harry Da Mantra में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि whaleway जो कि इन्होंने चेंज कर दिया है WeWhalez.com में। तो दोस्तों जैसे कि आप सब लोगों को पता है, जो भी इसमें इन्वेस्टेड हैं, 10 दिन बाद जो है यहाँ पे विड्रॉल रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट हो रही है। तो क्या अब इसमें कंटिन्यू करना फ़ायदेमंद है या नहीं, तो उसके ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं जिस तरह से इनका प्लान है कि आप जैसे रजिस्टर होते हैं तो आप यहाँ पे पच्चीस रुपये का जो है आप टॉपअप पिन खरीदेंगे। टॉपअप पिन खरीदने के बाद रजिस्ट्रेशन करना है, टॉपअप पिन खरीदना है और उसके बाद पाँच सौ रुपये की आपको हेल्प करनी है, यानी कि आपको जो राशि इसमें रजिस्ट्रेशन या जुड़ने के लिए है वो है पाँच सौ पच्चीस रुपये की। जैसे ही आप जो है दोस्तों यहाँ इस पे जुड़ते हैं और उसके 12 घंटे के बाद आपको जो है पाँच सौ रुपये यहाँ पे रिक्वेस्ट करनी पड़ती है। पच्चीस रुपये की आपने टॉप अप पिन से रजिस्ट्रेशन किया और उसके बाद जो है आपने पाँच सौ रुपये की हेल्प की। मान लीजिए ये हेल्प आपने एक सितंबर को की, तो दोस्तों जैसी आप हेल्प करते हैं और अगली पार्टी जिसकी आपने हेल्प की है वो इस अमाउंट को एक्सेप्ट करता है, यानी कि उसे मिल जाता है, वो एक्सेप्ट कर देता है, तो आपकी सौ रुपये जो है यहाँ पे वर्चुअल इनकम पर डे के हिसाब से शुरू हो जाती है। उसके बाद दोस्तों छः तारीख को आपके अकाउंट में यहाँ पे पाँच सौ रुपये हो जाते हैं और यही छः तारीख को फिर आप जो है पच्चीस रुपये की विड्रॉल पिन लेके आप जो है इसको विड्रॉल पर लगा देते हैं। बशर्ते इस दिन सैटरडे और संडे नहीं होना चाहिए। यदि सैटरडे और संडे हुआ तो आपको छः तारीख को सैटरडे हो गया, सात तारीख को संडे हो गया, तो आप आठ सितंबर को यहाँ पे विड्रॉल की रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। अभी हम इसको नहीं मान के चल रहे हैं। तो आपने क्या किया दोस्तों, यहाँ पे छः तारीख को आपने विड्रॉल की रिक्वेस्ट डाल दी और जैसे कि दस दिन बाद आ रहा है तो यहाँ पे सोलह तारीख तक आपकी विड्रॉल जो है एक्सेप्ट होगी, यानी कि सोलह तारीख तक कोई पर्सन रैंडमली आपके डैशबोर्ड पे आएगा जो आपको पाँच सौ रुपये की हेल्प करेगा। लेकिन दोस्तों जैसे कि प्लान के नियम है कि पंद्रह दिन बाद आपको फिर से री हेल्प करनी है, तो आपको क्या करना है, तेरहवें, चौदहवें और पंद्रहवें दिन आपकी स्क्रीन पर एक मैसेज आएगा कि आप दोबारा हेल्प करना चाहते हैं या नहीं। आपको यस करना पड़ेगा। यदि आप नो करते हैं तो आईडी आपकी डिसेबल्ड, वहीं पे किस्सा खत्म। लेकिन जैसे आप यस करते हैं तो उसके 12 घंटे के अंदर आपको पाँच सौ रुपये डालने की रिक्वेस्ट आपके जो आपका डैशबोर्ड है वहाँ पे आ जाएगा। और आपको जो है वहाँ पे फिर 24 आवर का टाइम लगेगा उस आदमी के उसमें पैसे डालने के लिए। लेकिन सोलहवें दिन आपकी रिक्वेस्ट जो आपका पाँच सौ रुपये है वो सोलहवें दिन आपको मिलेगा। उससे पहले पंद्रह तारीख को आपको पाँच सौ रुपये डालने हैं। यानी कि आपने डाल दिए यहाँ पे एक हज़ार रुपये प्लस पच्चीस रुपये आपकी ज्वाइनिंग पिन होगी और पच्चीस रुपये आपकी विड्रॉल पिन, जो कि आप सोलह तारीख आपको चाहिए होगी। तो पहला पाँच सौ रुपये आने के लिए आपको हज़ार रुपये डालने पड़ेंगे। तो ये इसमें अब आप देख लीजिए, इसमें आपको आगे कंटिन्यू करना है या यहीं पे आपको स्टॉप करना है। दोस्तों, इस प्लान में अभी वही लोग बने हुए हैं जिन्होंने पैसा कमा दिया है और जिनकी विड्रॉल लगी हुई है, वो सिर्फ वेट कर रहे हैं। जो हमारी विड्रॉल फंसी हुई है वो आते रहे, और जो लोग बिल्कुल भी जिन्हें पता नहीं है वो लोग इसी में जो है हेल्प कर रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता दोस्तों, ये मेरा पर्सनली व्यू है, मुझे यहाँ पे नहीं लगता है कि अब ये ज़्यादा दिन चलने वाला है। इसमें अब जो है आपको निवेश नहीं करना चाहिए। और मैं यहाँ पे इस साइट को ना प्रमोट कर रहा हूँ, ना यहाँ पे इनको क्रिटिसाइज कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इनका कंसेप्ट बता रहा हूँ। और जिस तरह से आपका 2010 से 2014 के बीच में बहुत सारी इसी तरह की सर्वे कंपनी, हेल्पिंग कंपनी चली थी, उनका भी यही हाल हुआ कि लास्ट में जो है विड्रॉल होने जो है कम हो गए, विड्रॉल आना जो है बहुत कम हो गया, बहुत टाइम हो गया। जो भी विड्रॉल करने के लिए यदि आपकी पोर्टफोलियो पे कोई बंदा यदि आपको हेल्प करने के लिए आएगा तो वह बिल्कुल भी मना कर देगा या वो जो है फर्जी रिसिप्ट वहाँ पे अपलोड कर देगा, तो आप उसको रिजेक्ट करेंगे। फिर 24 आवर में फिर नेक्स्ट बंदा आएगा, यदि वो भी नहीं डालेगा फिर 24 आवर में फिर नेक्स्ट बंदा आएगा। इसी तरह से इसमें आपका चलता रहेगा। लेकिन आपको यहाँ पे ये ध्यान देना है कि 15 दिन बाद आपको एक से 15 दिन का ही टाइम है। 15 दिन से आपको फिर कंटिन्यू करना है तो आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये फिर हेल्प करनी पड़ेगी, तब 30 यानी कि 30 दिन तक जो है आपका यहाँ पे आईडी चलेगी। यानी कि आपको एक महीने आईडी चलाने के लिए यहाँ पे हज़ार रुपये की हेल्प करनी पड़ेगी। और आपको बदले में कितना मिलेगा, 10 दिन बाद आपका एक बंदा यहाँ पे पैसे डालने के लिए आएगा। यदि वो रिजेक्ट रिजेक्ट होता, चार बार रिजेक्ट होता तो चौदह दिन यहाँ पे ऑलरेडी हो गए। उसके बाद यदि कोई डाल भी देता है तो उसके बाद आपको यहाँ पे फिर दस दिन होंगे, तो यहाँ पे आपके चौबीस दिन बाद हज़ार रुपये आएंगे। तो आपको जो है यहाँ पे ऑलरेडी पंद्रहवें दिन आपको ऑलरेडी पाँच सौ रुपये और डालने ही होंगे आईडी को आगे कंटिन्यू चलने के लिए। तो इस तरह से यदि आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, ये एक तरह से यहाँ पे ट्रैप भी बन जाता है कि आपको पिछला पैसा रिकवर करने के लिए पाँच सौ रुपये फिर डालने पड़ेंगे। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे अब ये जो है पोर्टल काम कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोज और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहे। धन्यवाद, जय हिंद।